हाँ जी बच्चों तो पी ब्लॉक के आपको तीन टाइप के नोट्स दिए गए हैं। पहला जो नोट्स है, आप पार्ट वन पार्ट टू और रिवाइज फॉर्मेट में देखोगे। पहले वाले नोट्स जो हैं वो इस तरह से बनाए गए हैं कि आपको क्लासरूम की शॉर्ट नोट्स की फीलिंग आएगी। 66 पेजेस के ये नोट्स हैं। दूसरे नोट्स ऐसे बनाए गए हैं कि आपको कंप्लीट थ्योरी मिलेगी ताकि एग्जाम के अंदर कैसे लिखना है वो आप प्रॉपरली चेक कर सकें। और जो थर्ड नोट्स हैं वो एग्ज़ाम के एक घंटे पहले रिवाइज करने के लिए स्लाइड फॉर्मेट में बनाए गए हैं। तो पी ब्लॉक एक बहुत बड़ा चैप्टर है, इसके लगभग हंड्रेड पेजेस के नोट्स हैं, आपको इनको प्रॉपरली देख के कवर कर लेना है और इस चैप्टर को छोड़ना नहीं है।